नमस्कार आप देख रहे हैं स्काइने टीव इंडिया पेश आज के मुख समसार खिलाब कानून बनाया जा चुका है मुख्यमंत्री सिवरा सिंग चोहान ने ट्वीट किया कि दा केरला इस्टोरी लब जिहाद धर्मांतरन और आतंकवाद के सणियंद्र को उजागर करती है उसके घिनवने चेहरों को सामने लाती है छनिक भावुकता में जो बेटिया लब मसूरी में ट्रेनिंग लेने के बाद उन्हें भोपाल में पदिश्थापना के आदेश जारी किये गई सभी नए आईये सदकारियों को साहया कलेक्टर के पद पर अलग अलग जिलों में पदस्त किया गया है श्री महाकालिश्वर मंदिर उज्जयन में निर्माड कारियों के चलते मंदिर के सामने के और परिशर में अब अंडरग्राउंड कोरीडोर की खुदाय का कारे सुरू होगा इसके लिए सामाने श्द्धालू के दर्शन-बवस्था में भी बदलाओ किया किया है उंडरर क्रांड का निर्माड करीब एक महीने में पूरा करने का टार्ग जिले के प्रभारी मंत्री नियमित रूप से रोचाना आवेद्नों के निराकरण की समीच्छा करेंगे, लंबित आवेद्नों का निराकरण ना करने वाले अधिकारियों को तलब किया जाएगा, ध्यान रहे संबंधित विभाग ग्राम पंचायत इस्तर में सिवीर लगा कर आवेद्नों का निराकरण करें, मध्य प्रदेश में 8 मई से मूग और उड़त की समर्थन मूल पर खरीदी के लिए रजिस्टेशन सुरू होंगे, किसान 19 मई तक ग्रीस मकालेन मूग और उड़त फसलों के पंजियन करवा सकेंगे, किरिश्वी मंत्री कमल पटेल ने बता किया है, इस भाव में किसान अपनी फसल बेच सकेंगे, रीवा जिले के तीन अलग अलग हाद्सों में 18 लोग घायल हो गए, पुलिस के मुताबे पहला हादसा बिछिय थाना छेतर के चिरहुला मंदिर के समीप हुआ, जहां आटों के सामनी अचाना कुत्ता आने से वहन अ नियंतिरित होकर पलट गई, इसी तरह तीसरा हादसा गुर्थाना अंतरगत नर्रहा के पास हुआ, पुलिस का कहना है कि दो बाहनों की आपस में भिडंत हो गई थी, तीनों ही मामले में संबंधित पुलिस ने घायलों को अस्पताल भिचवाया है, जहां सभी को प्रात्म गाउ माताम में डूबा रहा, इस दवरान गाउ में पुलिस भी तैनात रही, दरसल लेपा गाउ में सुक्रवार को 10 साल पुराने विबात के चलते एक ही परिवार के 6 लोगों की हत्या कर दी गई थी, पुलिस ने हत्या के 2 आरोपियों को ग्रिफतार कल लिया है, फरार 7 अतारोपियों पर 10-10 आजार रुपे का इनाम गोंसित किया है, मडिपूर में मैताई आराचन विबात को लेकर बुद्धवार से भड़की हिंसा में अब तक 14 लोगों की मौत हो चुकी है, 100 से जादा लोग घायल हुए हैं, जिनका इलाज किया जा रहा है, राज के 1100 हैं, उनके एक जम बाद में होंगे, मध्य प्रदेश में तेज बारिस और आंधी पर फिलहाल ब्रेक लग गया है, सनिवार से प्रदेश में गर्वी ने तेवर दिखाने शुरू कर दिये, कई सहरों में तापमान 5 डिगरी तक बढ़ गया, रतलाम और नर्सिंग पूर सब फिर मिलते हैं तब तक के लिए सुबरातरी